तो यह रहाँ टेरा कोटा का वो जगह जिसे औरंगा बाद जो नाम से भी जानते हैं जो पुरी दुनिया में भारत प्रूप बहुत फेमस है अभी वो बता रहे थे कि उनका भी दुबाई के लिए माल एक्सपोर्ट होने वाला है कितना प्यारा हाँ से यह डेकोरेशन पीस है और रहे इसका प्षुषिये गाईस लेकिन यह प्राइल फिलाल भाया बता रहे है चार्स हो गाई यह सिर्फ चार्स होता है थाइसा है वारिया हलका भारिया कि हलका अच्छी मावी वजन तो है वाली 150 या 180 ताम बेज वजन की सब अप्राइब सबस्टे रहते हैं तेरा इस वर्ड से काफी लोग परशीत होंगे और काफी लोग अभी नहीं जानते कि टेरा पोटा का असल मतलब होता क्या है आसान बहुता में आपको मैं समझाओं टेरा कोटा तो आप सबने कुमार सब तो सुना योगा कुमार यानि जो चाट पे उनका अपना सेट अप होता है जिसे चाग वोलते हैं और उस पे मिटी चाट पर रखकर के बोल्ड गोल घुमा करके और उसमें काफी सारी चीजे वो लोग बनाते हैं मिटी के जैसे दिये बरतन बुर्तियां काफी सारे फ्लाव सब्सक्राइब गोल चीजे दिये जा रही होता है जिसका मतलब होता है धर्ति को पकाना मध्यित मिटी को बना करके उसको पकाना ही होता है भारत के सभी स्को बनाइब ςको मैं दे लिधी? जा रही है और भी बहुत सारे डेकोरेटिंग पार्ट आप इस वीडियो में देखेंगे और आप यह समझ पाएंगे कि भारती टेरा कोटा पुरी दुनिया में इतना मसूर है और उसको काफी ज्यादा काफी सार ढमांड किया आज में आपको बताने वाला कि गोरप पुर का टेरा कोटा यहांनि अपने चाहर जो की उत्तरप्रदेश्क में इस्तित खुरप पूरी दुनिया में इसको दे चुके हैं साथी साथ दोस्तु दिवाली आने वाली है और डिवाली अ कुछी दिनों बा बहुत ही सुन्दर लगे साथी साथ आप यह वीडियो में यह भी देखोगे कि इतनी अच्छी चीज़ इतनी डेक्राइटिव आइटम जो कि बहुत ही सस्ते और बहुत ही अट्रैक्टिव जो आपकी घर को बहुत ही सुन्दर बना सकते हैं आपको पता चलेगा कि वह मिलते क कहां पर और कैसे मिलेंगे इस वीडियो आपको जानकारी के साथ पूरा ब्लॉग मिलेगा हम लोगों ने इस प्लेस को एक्स्प्लोर किया है पूरा घुमा है और कई सारी इंट्रेस्टिंग चीज़े देखिए और मैं आप दिखाऊंगा भी और वो जगह घुमाएंगे ग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गुद मॉर्निंग दोस्तों नमस्कार आप सुली का स्वागत है मैं बिल्कुल रेडी हो गया हूं मेरी बाइक पी रेडी हो गई है आज के व्लॉग के लिए हम निकल रहे हैं पहले सबसे पहले अलका को रिसीब करते हैं फिर वहां से रिस कि यह जहां पर हम लोग जा रहा है टेरा कोटा पेस पे मेडिकल रोड होके ही जाता है यहां से कुछ दूर आगे पड़ता है गुलरिया थाना और उसके आगे पड़ता है गुलरिया बजार वहां से रास्ता कटेगा वहीं से हम लोग चलेंगे और और वी चीज़े रास्त जून से गाड़ी चलाना और दूसरे हाँ से फोन पकड़ के ब्लाव बनाना इस मैने कि अगाड़ी चलान कॉन काटेगा हुआ रहा है तुम्हें ये लोकेशन कैसा लग रहा है ये गुलरियां से आपको ये रोड कटता है तुम्हें बजाब से बुदरियां बजारत जब आप लेफ्ट की तरह पोड़ेंगे तो ये रोड आपको पिल जाएगा और यहां सिर्भूते हुआ हम लोक आगे पढ़ रहा है हमें जाना है औरंगा बार तो ये रहाँ टेरा खोटा का वो जगह जिसे औरंगा बाद के नाम से भी जानते हैं जो पूरी दुनिया में भारत में बहुत प्यमस है तो आईए आपको एक ही करके यूनिक प्रोड़क्ट में दिखाता हूं ये बहुत ही प्यारा आइटम है इसमें गनेज बगवाण देखान और लचमी जी की मुर्ती रखी हुई अंदर और ये नारियल के सेप कटा हूँए मंदिर के जैसे ये बना हूँआ आगे दीपक लगे हुए आप देख सखते हो कि ये कितना प्यारा इस है अगर ये दीपक जब चलेंगे और ये बगवान की मुर्ती जब लगी अं मज़े की बात ही है कि ये गोरपूर से कुछ ही दूरी पर है मातर 10-15 किलोमेटर पर लेकिन गोरपूर में ही आता है और गोरपूर के नाम से ही फेमस है यहां पर सेल बहुत ज़्यादा होती है और ये पूरे दुनिया में फेमस है अभी वह बता रहे थे कि उनका भी हमारी कंपनी भारत हस्तकला लेडिस पर काम कर रही है हमारा अपना पोर्टफोलियो भी है जो कि मैं आपको लिंक शेयर कर दूगा और वीडियो भी दिखा दूगा मैंने इनके बहुत सारे फोटोशूट करें बहुत सारी सभी टेराकोटा के प्रटक्ट फोटोशूट में आपकोटा करें लेकिन हमें यह जगह बहुत पसंद आई जब में यहां पर पहली बार आया था तो मुझे देखने को मतलब बहुत कमाल लगा कि अपने गोरपूर में इतना बड़ा-बड़ा काम हो जाए अ इसके अंग कुछ बहर नहीं सब्स्तिक गढ़ इसको आप या ब्लग डीया सकते हैं इस या थीमारा वाल देकॉरेशन है इसको और डिवाल पी लगा यह आलिफेंट फेस और डेकॉरेशन है इसको आप ऐसे दिवाल पर हैंग कर सकते हैं ऐसे एसे लगा देंगे यह अच्छा फ्लावर पॉर्ट है मयूर डेकोरेशन का फ्लावर पॉर्ट है यह काफी बड़ा है नहीं नीचे का हिस्ता जो है यह एलिफेंट का टेबल है और हमारे लाल चंजी हमारे लिए पानी लेकर कर आए है यहां के करता में क्रियेटर यही है और यह एक हैंगिंग लैंप है लाल टेन के डिजाइन का आप इधर से ना इधर से वायर पर देगा एक छोटा सा एलेडी लाइट लगा देंगे उसमें और जलता रहेगा बस लगा सकते हैं रेस्टोरेंट वगरम लोग लगाते हैं दाबेवारी जो आती है सिंगल ना वही लगों सा एक नाइट में बैड्रूम से जाते के दिए भी काम आए गारे लेकिन यह देखो दादी इस मर में बना रहे हैं तुम भी सीख लो बहुत काम किसी है हमारे इस मर में ना भी पहां की अच्छा यह चीज पुझी ओ दादी बना कबसे रहें अच्छा पूछो उनकी साधी किस मर में पता है पहले के जमाना में साधी 15-16 साल में हो जाता हूँ अच्छा तुम हो गई हो इतनी बड़ी और देखो उतने उमर से आज तक बना रहे हैं तुम कह रही होगी इनको बनाते हुए समझ तो तीस साल से उपर हो गया होगा यह उससे जयादा है चालिश पचास कहलो अब यह 75 क्यों नाहीं साथ तो पारा है यह यहां की विरासत है यह 100-500 साल से यहां पर बन रहा है और पहले से बन रहा है नहरू जी यहां पर आये थे नहरू जी यहां पर आये थे और उन्हों ने यहां पर जब देखा बनते हुए तो उन्हों ने प्रोसान किया कि आप लोग बनाई है और यहां से कोई थे उनका क्या नाम था? उनका क्या नाम था जिनको लेकर गया थे नहरू जी गुलाब चंद जी जब परदानमिंतरी थे तो गोरब बुराए थे उन्हों ने यहां पर टेरा कोटा यानि मिटी से बने हाथी गोड़े की मुर्थियां देखी और उनको बहुत पसंद रहा एक सक्स ते गुलाब और योजनाय बनाई और साथी साथ तब से ये काम चलता आ रहा है संग वाले दिपक अच्छा में अच्छा माने हुए तो अच्छा मामी लेडा है मेरे स्टीए कि कह है ये जीए जीए कार्टून टाइब बनाया हुआ है वाले की अच्छा मेरे इस्ट्विमेंट के साथ मैन वगेरे का स्टाचू मेरे हाथ में ऐक टर्टल का पॉट्ट्यू की आप इसको अपने ऐफिस के टेबल पर रख सकते हैं और कच्छा बहों की सम्रित दो माना आ जाता है पानी लगकरिए चादी का कषवा रख सकते हैं आप इसमे एका फिश भी लग सकते हैं आसे बटने त्यार करके सर्ट को पकाये जा Courtney लें गरब नहीं लग लाइट कर अठी यह तो रहा है लोग तो इस ने बढ़ी के में इस बहुत सारे छीज़ भी लग जा रही है बाई लोग लगे हुए हैं कितना प्यारा हाउस है ये डेकोरिशन पीस है और इसको इसमें आप फिडिया पाल सकते हैं प्राइलिस का तो मत पुछे गाइस लेकिन ये प्राइल शिलाल भहिया बता रहे है चार्स होगा है ये सिर्फ चार्स होगा हँआ है कि हलका भार है कि हलका थिम्हाँ वजन तो है मयूर पॉट में कि अंग लैंग आप इसको बड़े आसानी से इसमें एक बल्ब सट कर सकते हैं चेबल पी रख सकते है और नैचरल बाऊर भी मजडित रताईब हैं डिया जीन किसा होगा में तर पैसे हैं ये दो वन हंड्ड़ेट पिए वन हंड्ड़ेट एक तो दोस्तों उमीद करते वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आए तो लाइक किजिए और कमेंट में बताई आपको कौन सा प्रड़क्ट अच्छा नग चैनल को सब्सक्राइब किजिए और इसमें कोई भी प्र अबर इफे आपने अपने घर सजासा अए और साथी साथ एड़्वाइस में आप सबेपो है भी रिवाइए तो वीडियो आपके चांच पर अच्छा नहीं है बहुत अच्छा आया अच्छा तो नहीं अच्छा आपको चाहिए खरीजा भी असाया है नहीं है खालेख और भालेख शरेख